पूरी दुनिया में इतना अंधेरा नहीं की हुआ है एक मुअम्मत्ती के पिकास को फीका कर सके नमस्कर दोस्तों एक कथन किसका है गौतम बुद्ध सहाब का तो आज हम लोग बात करेंगे गौतम बुद्ध सहाब की वायोगराफी के बारे में यानि इनका पूरा जीवन का हम लोग देखेंगे किस तरह से सिदार्त गौतम एक बुद्ध बन जाते हैं इनके बाड़े में हम लोग बहुत बिषतार से बात करेंगे आज और आज भी आप देखते हैं कि इनके जो विचार थे जो इनके वो बिदेश थे उसने किस तरह से दुनिया को बदल दिया दु इन देशों से जब भी हमारी विदेश नीती बनती है तो बहुत धर्म को भी एक मतलब इसका आधार माना जाता है उसमें बहुत धर्म का भी आप सोची एक तरह से युगदान रहता है तो बहुत कुछ सीखने को आज आज आपको बहुत कुछ मिलेगा सीखने के लिए ठीक है तो ए आपको इनकी वाइव पिक्चर्स दिख रही होगी यानि की फोटू याद रखे मुझे समय कैमरा तो हुआ नहीं करते थे आप सभी जानते हैं तो आपके व्यक्तित में की बारे में किसी ने कुछ लिख दिया तो आपके उसी जिसाब से आपकी छवी गर दी जाती है चितकारों की द्वारा तो वही किया गया है ठीक है अब हम लोग सबसे पहले इनके जीवन के सुरू में चलते हैं यानि की बचपन से ही बात करते हैं महत्मा बुद्ध का प्यारंबिक जीवन देखते हैं महत्मा गौतम बुद्ध का पूरा नाम सिद्दार्थ गौतम था एक बात और बता दो या इनका जो बुद्ध नाम पढ़ा है तो पढ़ा है कब मिलाए ने आप सोचिए ग्यान प्राप्ती के बाद इसके पहले इनका नाम था सिद्दार्थ गौतम और इनका जनम कब होता है? 563 इसा पूर के बीच कपिल वस्तु के पास लुंबिनी नैपाल में इनका जनम कब होता है? 563 बीसी में इसा पूर में याद रखिए आप लोगों को जाना ध्यान इनके जनम पर मत देना है क्योंकि कई गिरंथ इनके जनम को अलग-अलग डिट पताते हैं तो हमें क्या जनम से लेना है? बस इतना समझेए कि आज से 2500 साल पहले कोई ऐसा बेखती हुआ जिसकी सिक्षा हो धर्मों को हम लोग आज भी मान रहे हैं आज भी इनके मतलब ऐसे इनों दिने उपदेश दिये एंसा को आप देखिए एंसा को गांदी जी तो 1917 में देखते हैं आप लोग उन्होंने यूज किया मतलब उपयोग किया हमारे भारत में आकर लेकिन आज से सोची आख धाई सो धाई हजार साल के लगबग किसी व्यक्ति ने इस तरह की बातें कही थी उसमें आज भी हम लोग अपना रहे तो इनके बिचारों पर और इनके उपदेशों पर ध्यान दिजी आप लो इसी से आपको कुछ सीखने को मिलेगा ठीक बता दें आपको कि कफिल वस्तु कि महारानी जो थी महादेवी को अपने फिहर याने देवधर जाती हुए रास्ती में पेशो पीड़ा होती है उन्होंने एक बालल को जनम दिया यही थे गौतम बुद्ध यानि कि सिद्दार्थ गौतम आप जानते हैं कि महादेवी इस तरह कि आप लोग कहानी भी कईया के एपिसोड अभी आए हुए है उन्हें भी आप लोग देखते रहते उसमें एक कहानी पूरा दिखाया जाता है कि किस तरह से महारानी जा रही है किस तरह से इन्हें बच्चे को पैदा होता है मतलब देख रहे हैं आप लोग पूरा कपिल वस्तु आपी एक तरह से कहानी उनकी बनाई गई है इनके पिता का नाम अगर बात करें तो सुद्दोधन था जो साक के राजा थे परमपरागत कथाओं के मताबिक अगर उनकी बात करें तो उनकी जो महादेवी थी जो कॉली वंस से संबन्दी थी किसे कॉली वंस से सिद्दार्द के जनम के साथ दिन बाद इनका निधन हो जाता है यानि कि इने चल बस्ती है इनकी बाद जो लालन फोसर होता है सिद्धार्थ का इनकी मौसी और जो सुद्धोधन इनके पिता की दूसरी पत्नी थी रानी महाप्रिजाबती गौत्मी ने किया और इनका नाम सिद्धार्थ रख दिया गया सिद्धार्थ का अर्थ क्या होता है आपको पता होगा इनका अर्थ होता है सिद्धार्थ नाम का कि वह है जो सिद्धी प्राप्ति के लिए जन्मा हुआ है एक बात और आपको यहां बता हूँ जब इनका जन्म हुआ तो आप देखते हैं कि जन्म से पहले यानि कि जब मा के गरम में होता है बच्चा तो कई क्या राजा महराजा क्या किया करते थे कि ना मतलब उसके भविस्थ के बारे में पूछा करते थे तो इनके भविस के बारे में पंडितों जो भी इस तरह की संत होते हैं उन्होंने बताया था या तो आपका बेटा एक महान समराट यानि की राजा बनेगा या एक महान संत बनेगा जो पूरी दुनिया को बदलने की अपने जो उपदेश होंगे उससे बदलने की कौसिस और वैसा ही होगा आपने देखा है इनके कहा जाता है इनके पिता ने घर से नहीं निकलने देते थे कहीं हमारा वेटा संत ना बन जाए और भी कहानी आगे है हम बताये के ठीक है अरथा सिध आत्मा जिसे सिधार्थ ने गौतम बुद्ध बनकर अपने कामों से सिध भी कर वही इनके जनम के समय एक साधू ने भविस्वानी की थी, कि यह बालक एक महान राजा या पर किसी महान धर्म का पिचारक होगा, जैसा मैंने बोला ना वैसा, आगे चलकर साधू मराज की इस भविस्वानी को गौतम बुद्ध ने सही भी सावित कर दिखाया, बेपविद ब किस संथ देखते हैं, किस तरह से संथ हैं, किस तरह से हमारे आके राजनेता हैं, इनसे आप लोग वापु भी परचित भी हैं, वही राजा सुद्धुधन को इस भविस्वाड़ी के बारे में पता चला, तो वह काफी सब्तरक हो गए, उन्होंने इस भविस्वाड़ी को गलिस सावित करने के लिए अठक प्रयास भी किये क्योंकि सिधार्थ के पिता चाहते थे कि भी उनके राज सिंगहसन को समाले और अपने पुत्थ के कर्तब को पूरा करे आप भी जाते हैं कि कोई पिता नहीं चाहेगा इस समय भी भी नहीं चाहेगा कि हमारा विट्टा संथ बने उसकी यही एक्छा रहेगी कि हम जो काम कर रहे हैं उसके बाद बो सभले उसे समझ रहे हैं और राजा की ये कलग बात हो जाती है वहीं इसलिए भी उन्हें अपने राजमहिल से बाहर भी नहीं निकलने देते थे यानि कि बाहरी दुनिया वो देखना ही नहीं देते थे भी सिद्धार्थ को अपने महिल के में सभी ऐसो आराम की आराम देने की कौसिस कर रहे थे लेकिन बालक सिद्धार्थ का मन बच्पन से ही इन आडंबरों से दूर ही था इसलिए राजा काफी कौशिसों के बापजूद भी सिद्धार्थ ने अपने परिवारिक मोव माया का त्याग कर दिया और सत्य की कोज में निकल पड़े यानि कि आप सोचें कि एक राजपाट छोड़ कर चला जाना कितना मतलब लगता नहीं है आज आप लोग सोचें आज कोई नहीं जाएगा आज अगर आप दो पैसे की भी बात हो तो भी आप नहीं जाएगे जब तक कोई लालच ना हो उस सोचे कि एक राजा का पूत पूरा समराट छोड़के समराज बना बनाया हुए और निकल जाता है सत्त की खोज में याद रखे इतिहास में उसी को याद रखा जाता है जो त्याग करे, तपस्या करे मतलब कुछ तो करे समाज के लिए किसी तरह से बदले समाज को बना आप सोचे 135 करोड जनसन क्या है डेली कितना पैदा हो रहे हैं, डेली कितना जा रहे हैं कोई याद रखता है, कोई नहीं आज जो हम करेंगे ओही इतिहास बनकर रागी रह जाएगा, यह आप समझते हैं आपको बता देंगी गौतम बुद्ध सुरू सही एक दयालू प्रवत्ती के व्यक्ती थे एक कहानी के मताबिक जब इनके सौतिले भाई देव ब्रत ने एक पक्षी को अपने बाण से घायल कर दिया था तो इस घटना से गौतम बुद्ध को काफी दुख भी हुआ था जिसके बाद उन्होंने उस पक्षी की सेवा कर उसे जीवन दिया था वहीं गौतम बुद्ध सौभाव के इतने दयालू थे कि बेदूसरे के दुखों में दुखी हो जाय करते थे उन्हें प्रजा की तकलीफों को नहीं देखा जाता लेकिन उनका ऐसो भाव राजा सुद्धुधन को अच्छा नहीं लगता था क्योंकि आप जानते हैं कि एक राजा बनने के लिए सीधी सिवात रहती है कि राजा बन रहे हैं आप लोग तो आप में एक मतलब गुस्से वाला ब्यक्ति चाहिए राजा का जब भी हमारे दिमाग में कोई ऐसा सब्ता आता है सासक राजा तो हम सोचते हैं उसमें कि उसकी छबी गढ़ने लगते हैं कि एक बहान होगा ऐसा होगा उसके पास तनी सेना होगी वो गुस्सा वाला होगा समझ रहे हैं लेकिन इनका नीचर एक संथ प्रवत्ती का था आगे बात करेंगे कि असोग ने किस तरह से बहुत धर्म को की मतलब आप समझे कि जोग गए उसकी तरफ तो आपने देखा किस तरह से इनके असोग के जीवनकाल में पूरी तरह से बदलावा गया यानि कि आप समझ सकते हैं कि इनके धर्मों को इनने जो धर्म खड़ा किया उसके पिरभाव में जो भी व्यक्तिया है वो किस तरह से बदल चुगा है एक समय हुआ करता था कि इसो बहुत करूर यानि कि बहुत हत्यारा राजा कहा जाता था इसे लेकिन इनके धर्म में आने के बाद वो धर्म अपनाने के बाद पूरी तरह से बदल जाता है अहिंसा के रास्ते पर चलने लगता है माता पिता भाई बेहन आप सुचे पसुनों के लिए अस्पताल भी खुलवा देता है इतना दयालू सासक बन जाता है रिवारीक मुए को त्याकर सिद्धार्थ ने लिया सन्याजी का फैसला किस तरह से इक लिया राजा सुद्धोदन ने सिद्धार्थ का मन सिक्षा में लगाए जिसके चलते सिद्धार्थ ने विस्वामित से सिक्षा गेंड की तो कह सकते हैं आप लोग कि जो विस्वामित थे ये पहले इनके गुरू थे यही नहीं गौतम बुद्ध को बेद उपने सनों के साथ साथ यह बुद्ध कोसल में भी निपोड बनाये गया सिद्धार्थ को बच्पन से ही गुड़सबारी को सौख था वहीं धनुस बाड और रत हाकने माला एक साथी में कोई दूसरा मुकाबला नहीं कर सकता था यानि कि यह सभी आप सूची एक व्यक्ती आपने भी देखा होगा चाड़क के बारे में आप सुनते रहते हैं कई लोगों के बारे में सुना करते हैं राचीन काल में आप सोच सकते हैं कि 2500 साल पहले लोगों में मतलब तरह तरह की एक तरह से आप महानता हासिल की हुए थे अर्धसास्त्री कह लेजे राजमितिके कह लेजे बिद्वान कह लेजे हर छेत में महानता हासिल की हुए थे वहीं साल, 16 साल की उम में उनके पिता ने सिद्धार्थ की साधी राच्कमारी या सोधरा से कर दी यानि कि इनकी पत्नी का नाम था, क्या था? या सोधरा जिससे उन्हें एक बेटे को जरम मिलता है, यानि कि एक बेटा होता है इनका उसका नाम राहुल रखा जाता है क्या राहुल गौतम बुद्ध का मन गहष्ट जीवन में लगा दने के लिए उने के पिता ने उन्हें सभी तरह की सुख सुविधाये उपलब्द कराई यहां तक कि कि सिद्धार्थ के पिता जो थे इन्होंने बेटे के भोग बिलास का भी भरपूर बंदोवर्ष्ट किया था राजा सुद्धोदन अपने बेटे सिद्धार्थ के लिए तीन रितिमों के हिसाब से तीन महल भी बनाए गए थे क्योंकि यह नहीं चाह रहे थे कि बाहर की दुनिया को कुछ देखे इनका बेटा तो इस तीन रितिमों के लिए अलग अलग रितिमों के लिए तीन महल भी बनाए गए जिसमें नाचगान और एसो आराम की सभी वेवस्थाएं मौजूद थी लेकिन ये चीजें भी सिधार्थ को अपनी तरब आकरशित नहीं कर सकी क्योंकि सिधार्थ को इन आडंबरों से दूर रहना ही पसंद था इसलिए वेश पर कोई खास ध्यान भी नहीं देते थे वहीं एक बार जब हत्मा बुद यानि कि सिधार्थ दुनिया को देखने के लिए सेरकन ने निकले तो ने एक बूड़ा दरित बीमार मिला जिसे देखकर सिधार्थ का मन बिचलित हो गया भी उसके कष्ट के बारे में सोचते रगी बूड़ा दरिद बीमार एक मतलब मरा हुआ व्यक्ति और एक इसमें संथ तरह तरह की व्यक्ति उन्हें बाहर देखने को मिले आप भी जानते हैं कि आपने कभी अगर देखा हो जब किसी की सवयात्रा में जाते हैं कभी आप लोग गंगा के नारे जाते तो लगने लगता है ना कि मोई माया है सब बाकी आने के बाद सब बूल जाते हैं एक कथा का भी आप लोग देखते रहते हैं कि कथा होती रहती है उसमें पंडिजी भी बड़े बिच्छत ठाइब के आजकल घ्यान देते हैं मैं कहीं सुन रहा था भी कुछी दिन पहले कि पंडित जी खुद बोल रहे थे कि समोई माया हैं खुद 10-20-20 लाक रोपे ले रहे हैं उसका था करवाने के और उसके बाद मैंने देखा एक जगे गौ साला का उदगाटन था वहाँ देखा कि गायों को गहास खिलाने के लिए लोग फोटू खिचवा रहे हैं गौरू जी खुद खिला रहे हैं उसके बाद मैंने एक दिन देखा गौरू जी घर में अपनी यहां जो गाया आ रही है उन्हें परिसान कर रही है उसे लट से पीट रहे हैं डंडे से मार रहे हैं समझ रहे हैं मतलब ए हम अपने उपर को गौतम बुद्धिक को देख लीजे। के संत आप देखिए कि मतलब एक अच्छी प्रवत्ति के हुगा कलते थे। खोस रहते थे। आज के संतों को देखिए। MP में अपने एक कंपूटर बाबा के वारे में सुना होगा। मैं एक दिन उनका वासवड सुनना आता है। अब इस चुनाओ की समय MP में। तो उनके ने बोला कि मतलब ऐसा वैसा मैं अगर ये हार गई वो हार गई वो जीत गई तो मैं सन्यास ले लूँगा, मैं धरती में समाज आओंगा, ये कर दूँगा, वो कर दूँगा। बाद में उन्हें बाबाजी को एक पद ये दिया जाता है। हार भी जाती है फ्रभी पद दिया जाता है। तो इनका मुझे लगाता है कोई धर्म नहीं है, ये मतलब राजनीती के लिए भी आने लगे हैं। तो मुझे लगता है कि आपका इस्थान सरूच्छ है, वहीं इसके बाद उन्होंने अपने परिवारिक जीबन से दूर जाने और अपनी जो पत्नी थी और अपने बच्चे का त्याग करने का फैसला लिया, तपस्वी वनने का फैसला लिया, जिसके बाद बे जंगल की तरफ चले गए, कठोर तपस्या की करकी पिकास और सच्चाई की खोचकी इन्होंने, कठोर तपस्या करके, आपको बताते हैं कि गौतम बुद्ध, यानि कि सिद्दार्थ है, जब घर छोड़ा तब उनकी आयूग महज 29 साल की थी, जब इन्होंने घर त्यागा, तो समयल की आप साथ ही उन्होंने आसन लगाना भी सीखा और साधना सुरू की, आपको बताते हैं कि सबसे पहले वो बर्दमान बिहार के राजगिरिस्थान पर जाकर मारगों पर भीख्चा मांगकर अपना तफस से भी जीवन सुरू किया इन्होंने, वहीं इस दोरान उन्हें राजा वि कर दिया, इसके अलाबा कुछ समय के लिए वे आंद्रिक सांती की कोज में भी पूरे देश के घुम कर साधू संतों से मिलने लगी, उस दोरान उन्होंने भी एक साधू की तरह भोजन का त्याक कर जीवन पितीत करना सुरू कर दिया, इस दोरान वे सरी से काफी कबजोर भ कि अपने सरीर को तकलीब देकर इस दोर की फिराप्ती नहीं हो सकती है, आप सोचिए कि हम खुद कुछ ना कर पाएं और हम दूसरे को करें, मुझे नहीं लगता है कि सफल होंगे हम लों, पहले खुद पर उन नीमों को लागू करना पड़ेगा, अगर आप सोचिए हम लोंने सही तरीके से ध्यान लगाना भी सुरू किया, जिसके बाद उन्हें इस बात का एसास हुआ कि अती किसी बात की अच्छी नहीं होती, जल्दी किसी बात की अच्छी नहीं होती, आज हम लोग क्या करते हैं, जल्दी जल्दी हडवड़ा हडवड़ा की काम करते हैं अपने इस सुर के लिए खुद को कष्ट देना अपराद है। यही नहीं इस सत्थ को जानने के बाद महत्मा गौतम बुद्ध नित्पस्या और भिर्द के तरीकों की निन्दा भी की। अपर भगवान गौतम बुद्ध को उए ग्ञान की अगर प्राप्ती की बात करें, यानि और जो ग्यान प्राप्ती उसकी बात अगर हम करें तो एक दिन गौतम बुद्ध बहुत गया बिहार में पहुंचें। वे उस दिन बहुत थक गये थे। वेसाखी पूरिमा का दिन बे आराम करने के लिए पीपल की पेड़ की नीचे बैट गई और ध्यान लगाने लगी इस दोरान भगवान गौतम बुद्ध ने यह पितक ग्या लिए कि जब उनको सत्त की खोज नहीं हो जाती तब तक वो यहां से नहीं है लेए 49 दिनों की ध्यान के बाद उनकी और आती हुई देखी यानि की ज्यान की प्राप्ती की आपको बताते हैं कि गौतम बुद्ध की खोज का नया मोर थाए इस दोरान उन्होंने इसकी खोज की थी कि सत्त हर मनुस के साथ है और उसे बाहर से डूनना निराधर है इस गटना के बाद उन्होंने गौतम बुद्ध के नाम से जाना गया पहले आप जानते हैं कि सिदार्थ गौतम के नाम से जाना जाता था लेकिन जब इन्हें ग्यान प्राप्ती हुई तो इन्हें गौतम बुद्ध के नाम से जानते हैं इस सामान तोर पर आप भी आप देखते हैं कि गौतम बुद्धी कहलाते हैं उसे दार्थ के नाम से कमी लोग इने जाते हैं वही उस बैक्ष को जिसके नीचे ने ग्यान प्राप्ति वे उसे बौध्धी बैक्ष और इस थान को बौध कहा गया इसके बाद इनोंने पाली भास्ता में बौध दर्म का परचार पिसार भी किया आपको बता दें कि उस समय आम लोगों की भी पाली भासा थी और एक बात आप भी जानते हैं कि आप सोचिये कि उत्तर भारत में हमारे हिंडी सब कोई जानता है आप कहें कि आप कहीं तमिल भासा बोलने लगें तमिल भासा में यहां जो भी काम करवाना है जो भी आपको जागरूपता फैलानी है तमिल भासा में फैलाने लगें तो आप भी जानते हैं कि आदे से अधिक लोगों को समझ में ही नहीं आएगा तो आप अपने काम में सकसिज भी नहीं, यानि कि सफल भी नहीं हो सकते हैं तो आपको वहां की common भासा चुन्नी होगी, जो सब को मतलब सब उसमें आते हैं अभी भी आप देखते हैं कि कई योजनाय आती हैं, तो वो हिंदी भासा में रहती हैं पाली भासा को, कौमन भासा को चुना, जो सबी लिए वहां जानते थे यही बज़य थी कि लोगों ने इसे सानी से अपना लिया, क्योंकि अन पेवर्थ तक उस दरान संस्केत भासा का इस्तेमाल कर रहे थे जिसे समझना लोगों के लिए थोड़ा कठिन भी था इस बज़य से भी लोग गौतम भुद्व और बौत धरम की तरब जाना से जाना आकर सित हुए देखते ही देखते बौत धरम की लोग फिरता लोगों के बीच बढ़ती गई वही इसके बाद भारत में कई अलग अलख पिदेशों में कई हजार अन्याई फेल गए जिसने उनके संग का गठन भी किया वही इस संग ने बौत धरम के उपदेशों की कुपूरी दुनिया में फेला vidéo जिसके बाद बहुत धरम की अनुवाईयों की संख्या दिन पर दिन बढ़ती गए गौतम बुद्ध ने लोगों को सच्चाई के मार्ग पर चलकर सरल मार्ग अपनाने का ग्यान भी दिया आपको बता दें कि किसी भी धरम के लोग बहुत धरम अपना सकते थे पर हुए आपको बता दें कि गौतम बुद्ध को हिंदू धरम में भगवान विश्णु का रूप माना गया इसलिए इन्हें भगवान बुद्ध कहा जाने लगा इसके अलावा बौत धरम की इसलाम में भी अपनी एक अलग जगह थे बौत धरम में एहिंसा जिसे आप आज भी बात करते रहते हैं अन्दा हजारे साहब आज भी देखते हैं आप लोग कीज पर बात करते रहते हैं एहिंसा को अप पनाने और सच्चाई के मार्क पर चलकर सभी मानो जाती पसू पक्ची को समान प्रहयम का दर्जा देने को कहा गया usage इसके साथ ही आपको बता दें कि महत्मा बात्थ की पिता और उनके बेटे राहूल दोनों ने बात में बहुत धर्म अपनाया यानी कि इनके जो पिता थे और जो बेटे थे इन दोनों ने बाद में बहुत धर्म को अपनाया गौतम बोधिके उप देशों एवं प्रवच्चनों का पिरचार पर साथ सबसे जानदा किसने करवाया समराथ असोग ने किसने? समराथ असोग ने क्योंकि सबसे जानदा प्रभावित बहुत धर्म से कोई हुआ है तो असोक समराठी आप लोगों ने देखा है कि हमने बायोगे राफी कबर की हुई असोक समराठी उसे जाकर देख सकते हैं आप लोग किस तरह से एक महान किस तरह से उनकी जिन्दगी में बदलावाता है आज आप असोक को जानते हैं तो उसके योधों के कारण नहीं याद दे इसलिए जानते हैं क्योंकि उसने बहुत धरम अपना कर अपने आप में परिवर्तन किया दरसल कलिंग योध में हुए नरसंगार से बिथित होकर समराठ असोक का हिदय परिवर्तन हो गया उन्होंने मात्मा बहुत के उपदेशों को अपनाते हुए इन उपदेशों को अबलेखों द्वारा जन जन तक पहुँचा है अबलेख गरने का यहीं मतलब था कि हजानों साल बाद भी लोग देखें तो जाने इनके यानिकी बहुत धरम के बारे में असोक के बारे में इसलिए आवलेख लिखे गए थे यही नहीं समराट असोक ने विदेशों में भी बहुत धरम के प्रिचार में अपना मात्मून योगदान भी दिया है आपने सुना होगा कि असोक ने स्रीलंका भी अपने बेटी संगमिता और बेटी महिंद को भी जागगा था प्रिचार के लिए खुद ने भी कई यात्राएं की ठीक है गौतम बुद्ध की अगर दी गई सिक्छा की बात करें हम लोग किनोंने क्या कहा तो गौतम बुद्ध ने तदकालीन रोडियों और अंद्वित स्वासों का खंडन कर एक सहज मानो धरम की इस्थापना की उन्होंने कहा कि जीवन सयम सत अहिंसा सत सयम सत अहिंसा का पालन करते हुए पवित और सरल जीवन वितीद करना चाहिए उन्होंने करम भाव ग्यान के साथ सम्मेक की साहदना को जोडने पर बल दिया क्योंकि कोई भी अती सांती नहीं दे सकती इस तरह पीडाओं तथा मित्ति उभर से मुक्ती मिल सकती और भहे मुटि एबं सांती कोई उन्होंने निर्वाण यानि की ग्यान प्रारक्ति कहा उन्होंने निर्वाड का जो मानों मत को सुजाया था वह आज भी उतना ही प्रासंगिक है जितना कि आज से धाई हजार बर्स पूर था मानों की मुक्ती कमार डूढने के लिए उन्होंने स्वैम राजसरी भोग बिलास त्याग किया और अनेक पिकार की सारे रिक यादनाएं जिली आप भी सोचिए अगर हमारे मन में जानदा आप सोचिए दुख क्यों है हमारे इसके बारे में भी तो उन्होंने बता है कि मोल माया आपके पास एक बंगला है आप सोच रहें दूसरा आजाए तीसरा आजाए एक गाड़ी है दूसरी आजाए तीसरी आजाए अगर आपके अंदर संतुष्टी है तो मुझे नहीं लगता है कि दुख आप होंगे अगर आपके पास जो करेंट में स्थितिती है उसी इसे इसाब से आप जी सकते हैं न ठीक है गहरे चिंतन मनन और कठोर साधना की परश्चाती उन्हें गया बिहार में बहुत धी वेक्ष के नीचे तत्तो ग्यान यानि की ग्यान प्राप्त हुआ है उन्होंने सरफ पे थां पास सिस्थों को सिक्षा भी दी हुई थी ठीक चलते हैं आगे हम बात करते हैं गौतम बुद्ध का परी निर्माड की अगर बात करें तो आपको बता दें कि 80 साल की आयू में गौतम बुद्ध ने अपने निवार्ड की प्राप गोशना की और समाधी धारेन करने के बाद गौतम बुद्ध के अनोयाईयों ने बहुत धर्म का जम कर फिरचार पिसार भी किया उस दौरान महतमा बौत दौरा दिये गए उपदेसों को जन जन तक पहुंचा है यानि कि हर समाज की तबके तक पहुंचा है और बड़े इस्तरबल लोगों ने बौत धर्म की उपदेसों को भी अपनाया भारत के अलाब आप देखेंगे चीन, थाइलेंड, जापान, कोरिया, मंगोलिया, बर्मा, स्री लंका जैसे देसों में बौत धर्म आज भी आपको बड़े उस समय भी था आज भी आपको देखने को मिलेगा एक कहां से गया, बौत धर्म हमारे ही देश से इन बाकी देशों में फैला याद रखे बौत धर्म के पिरचार की अगर बात प्रेम लोग, तो तश्टपश्चात अनेक पिताफी राजा हुए जिन्हों ने जो बौत धर्म की अनवाई भी बनी उनने भारत के बाहर भी तेजी से बौत धर्म को फैला है आज भी बौत धर्म आपका चीन जापान कई देशों का पिधाद धर्म भी बना हुए है उनके द्वारा बताई गई बातों की इस्थानिक लोग बड़ी सिध्धा से मानते थे उनकी मित्यू के बाद भी लोग उनके द्वारा बताई गई राश्ते पर चलते थे उनकी बातों का पालन भी करते थे उनकी बातों को कई लोगों ने अपने जीवन में अपना कर अपना जीवन सम्मरद मनाया उनकी मित्तियू के 400 साल बात भी लोग उन्हें भगवान का रूप मानते थे आज भी आप देखते हैं कि कई देश ऐसे भी हैं कि बहुत को भगवान मानते हैं देखते हैं आप लोग गुरुपुरी में मनाई जाती हैं किस लिए मनाई जाती हैं reflex दुखों से अगर मुकती दिलाने के लिए बात धर्म ने अश्टांगी कुमारग अपना बताया हुगा था एक क्या था अश्टांगी कुमारग इसे भी देख लीज Till महत्मा बौद्द के उपदेश बड़े ही सीधे और सरल हुआ करते थे यानि कि हर किसी को समझ में आने उपदेश थे जो इनके मतलब आप सोचे विचार थे वो सब को समझ में आ जाते थे उन्होंने काये कि समझत संसार दुखों से बरा हुआ है और यह दुख का कारण एकछा तरष्णा है जो मैंने बात की थी ना एकछा मतलब हमारी एकछा बढ़ती जाती है आज हमारे पास आइपॉन नहीं है ए भी तो दुख का कारण बन चुका है नहीं है भाई मह empat करिये आजये गा ठीक है लेकिन दुखी होने सिग्या में लेगा इसी में आदे लोग दुख बने रहते कि मेरे पास कारण नहीं है मेरे पास बंगला नहीं एक्छाओं का त्याक कर देने से मनुस्त दुखों से छूट जाता है उन्होंने लोगों को भी बिताये कि समयक दिष्टी, समयक भाव, समयक भासड, समयक बेवार, समयक निर्वार, सत्थ पालन, सत्थ विच्चार, सत्थ द्यान से मनुस्त की तरश्टा मिट जाती है वह सुखी रहता है भगवान बुद्धे के उबदेश आज की समय में यह भी बहुत प्रासंगे के और आज समय याद रखी बहुत बदल चुका है आज हम लोग अगर मौत की मौह में भी जा रहे है बुड़ापे में मालुक चल गया है कि 10 दिर बाद मौत भी है तब भी मौह माया लगी हुई है समद रहे हैं और मुझे लगता है कि अगर आप सत्त में जीते रहते हैं आप हाकिकत में जीते हैं तो आपको मौत का कभी डर नहीं लगीगा कि कभी भी मौत आ जाए आप खुस रहेंगे क्योंकि आपने जितना समय मिला हुए है आपने उस पर 100% दिया है इसलिए तो मैं हमेशा कहता है कि जो भी काम करिये जिन्दगी में मैं यह नहीं कह रहा हूँ पढ़ाई लिखाई की बात करो जो भी किसी भी फिल्ड में X, Y, Z वहाँ अपना 100% तीचे उस काम को किसी से प्यार कर रहे हैं तो 100% करिये यानि कि अपनी तरब से कोई कमी मत छोड़िये इससे क्या होता है कि जिन्दगी में कास सब्द खतम हो जाता है और ये कास सब्द ही हमारी जिन्दगी में बहुत दुख देता है तो इसलिए जो भी आप पढ़ाई कर रहे हैं जिस भी छेत में आप लो उसके बारे में उस छेत में एक माश्टर बन जाई है आप लो ठीक है महतमाबोद का जीवन बाकई कई पेड़ा देने वाला रहा है जिन्दोंने मानोता की मुक्ती कमार्ग ढूणने के लिए उन्होंने खुद रास्ति भोग बिलास तैर दिया और कई तरह की सारे रिक परेसानियों का सामना किया उन्होंने ग्यान और सत्थ की खोज के लिए कठोर साधना भी की जिसके बाद उन्हें अपने देखा बिहार में बहुत द्वेक्च के नीचे ग्यान भी पराफ्ट हुआ आपको ये बात मालू होगा आज तो हम लोग हमें लगता है लिए हम लोग करेंट में जीते ही नहीं हम लोग कभी अपने आप से मिलते ही नहीं हम मतलब जी रहे हैं मैं कहता हूँ 24 गंटे आपके पास रहते हैं डेली के एक पास-दस मेंट अपने आपसे मिलतो लिया करेगा आप क्या करें देखता हूँ कई लोग एक गिप्टेड मेरे पिता जी ने दिया अरे भाई तुम्हें पिता जी ने तुम्हें तो पूरा समराज बना कर दे दिया आपने पिता जी को क्या दिया कम से कम इस पर भी तो विचार कर सकते हैं आपके परिवार ने बहुत कोछ आपके लिए दे लेकिन आपने अपने परिवार को क्या दिया इस पर भी तो आप सोच तकते हैं मुझे लगता है कि सरम जो चीज होती थे ये आप किसी समाद के किसी भी ब्यक्ति में बची ही नहीं पिताजी ने आपको इतना खुश दे दिया या किसी भी परिवार के किसी भी मेंमार में आपका भी तो कर्टब बनता है कि आप भी उसे कुछ उसके बदले उनकी सिवागत रहें कुछ उन्हें जैसा दें कि उन्हें भी गर्भ होके आप जैसे बेटे को जर्म देगा उन्हेंने कोई गल्ती नहीं कि समझ रहे हैं आप लोगो चलिए खेर छोड़िए इस बातों को महत्मा गौतम बुद्द ने संसारिक आपको बता दें कि महत्मा गौतम बुद्द ने अपने पांस सिस्सों की सिक्षा को सिक्षा भी दी थी यहां तक कि कई बुद्धिमान और पिरताभी राजा भी महत्मा बुद्द के और देशों को ध्यान पूर्वक सुनते थे उनका अनुसरन करते थे और गौतम बुद्ध के अनुवाई बन गए इस तरह एक बहुत धरम भारत में यह नहीं बलकि पूरी दुनिया में बड़ी तेजी से फैल गया था भगवान गौतम बुद्ध के मताबिक मानो जीवन दुखों से भरा हुए उन्होंने बताया कि पूरे संसार में सारी वस्तुएं दुखमा रहे हैं इसके अलावा भगवान गौतम बुद्ध में मानो जीवन मरण की चक को दुखों का मूल कारण माना गया है बताया गया है कि सभी धरम का मूल उद्धिस माना को इस जनम और मित्यु के चक से चुटकारा दिला रहा है मैं यह नहीं कहता हूँ कि आप सन्यासी बन जाएए बिल्कुल नहीं ठीक है? मैं यह भी नहीं कहता हूँ कि आप लोग घर परिवार छोड़ दीजे सब कुछ निकल जाएए कि मैं इन्हें अभी तक यह भी नहीं कहा मैं यह कहता हूँ कि आपके पास कुछ इंसानियत मानावता तो होना चाहिए और इस समय आप देख रहे हैं कि मुझे नहीं लगता है कि मानावता दिखाए दे रही है एक बैक्ति चलता है दिल्ली से कोरुना महामारी के टाइम में और वो अपने घर तक पहुचते पहुचते मर जाता है क्योंकि कोई उसे पानी देने वाला वीवीच में नहीं मिलता है एक मा रोड पर बच्चे को जनम देती है कोई उसकी मदद के लिए नहीं आता है वो चलकर फिर से उठकर चलने लगी एक मा का बेटे को जनम देना या बच्चे को जनम देना आप सोचिए मा के लिए दूसरा जनम होता है इतनी पीड़ा होती है उसके फिर भी हम लोगों में कुछ नहीं बहुत बुरी हाला तुमने देखी है इस समय अगर दाम भगवान होते है या कोई में भगवान होता आप जिसे भी मांगते है मुझे नहीं लगता है कि आप लोगों को यह हमें माप कर पाएगा हम अपने आप से जूट नहीं बोल सकते हैं भगवान से जूट नहीं बोल सकते हैं अभी कुछी दिन पहले की बात है मैं किसी से बच्चे से एक कहानी सुन रहा थो तो उसने बड़ी इंट्रेस्टिंग कहानी सुनाई मतलब इस तरह ऐसे आप सोची कि मुझे लगा कि बच्पन में हैं कोई भगवान का रूप होता है बच्पन में वो सही राष्टे चुनता है लेकिन वो बड़ा होते जाते वो समाज के प्रभाव में आता है तो बदल जाता है क्योंकि अभी उस बच्चे ने कहा कि उसकी किलास में किसी मैडम ने पूच्चा होगा कि वो तीन बच्चों को तीन पक्ची देते और आपको इन्हें मार के आना है यानि कि इन्हें मार देना है बाप सी ले आना है और ऐसी जगए चुपाके मारना कि कोई दूसरा देखना पाए तो कहते हैं कि वो बच्चा मुझे मतलब उस बच्चे की वड़ी पांच्छे साल का उम्म का बच्चा बहुत मतलब ग्यान एक तरह से आपको उसमें समझधारी देखिए तो बोला सबने हमारे दोस्तों ने बोला कि कोई कहीं से ऐसा करके लिए आएगा कहानी पूरी सुनाई बोले मैंने बोला मैं कि मैं इसे पक्ची को नहीं मार पांगो बोली क्यों? बोला कि कोई देख रहा हूँ या ना देख रहा हूँ लेकिन भगवान तो देख रहे होंगे तो मतलब आप समझ सकते हैं कि एक बच्चे में कितना दिमाद है बाकि आप लोग समझ सकते हैं इस समय क्या चल दा है महत्मा गौतम बुद्ध ने संसार में ब्यापत सरिफ दुखों के बारे में बताया बलकि दुख उत्पन होने के कारण भी उन्होंने बताया इसके अलावा गौतम बुद्ध ने दुखों से चुटकारा दिनाने के लिए भी मार्ग बताया यानि कि जो दुख है किस कारण है वो भी बताया रोने और इसका मतलब क्या उपाय हो सकता है उसे भी बताया आपको बता दें इसके लिए बुद्ध ने अश्टांगिक मार्ग का उपियो किया इसमें सब कुछ बताया गया है किस तरह से दुख के कारण है आप समझ सकते हैं समझ रहे हैं आप लोग अश्टांगिक मार्ग देख लिए आप लोग क्योंकि आपके मन में बहुत टाइम से सब्द गूंजिर आया है फिर भी क्या मतलब होता है इसका इससे देख लिए समयक दिर्ष्टी सत्य तथा असत्य को पहचानने की सकती महत्मब बौद की मताविक जो भी सक्ष से दुखों से मुक्ती चाना चाहता है उसमें सत्त और असत्त को पहचानने की सकती होने चाहिए सम्मेक संकल्ब एक्षा एवं हिंसा रहत यानि कि आपके एक्षा एवं हिंसा रहत मतलब एहंसा का राष्टा महत्मा बहुत के मुताबिक जो लोग दुखों से मुक्ति पाना चाहते हैं उन्हें ऐसे संकल्ब लेने चाहिए कि हिंसा रहत हो और उनकी इक्षा प्रवल समयगवाडी, सत्थ एवं मिर्दुबाडी दुखों से निजात पाने के लिए मात्मा बहुत दूए समयगवाडी का भी बाड़न किया है बोध्धी की माने तो सत्थ और मधुर बोलने से इनसान को सुक की अनुवती होती है और दुख उसके पास पास भी नहीं बटकता है याद रखिए मैं कहता हूँ कि हमईसा ऐसे सब्द निकाली है अपने मुई से कि उसके लिए आपको पश्टाना न पड़े दोबार कभी ठीक है? हो सकता है कि आपकी वो लाश्ट सब्दों किसी के लिए लेकिन आप अपने सब्दों से कभी दुख ना हो ठीक है? फिर आप देखेंगे सम्मेक करम सद करम, दान दया, सदाचार, अहिंसा, इत्यादी, दया करना का भाव रखना और दान पुन और अच्छे करमों से भी मनुस दुखों से दूर रहता है आप सोचें मैंने तो कभी नहीं बोलता हूँ कि आप पूरा घर किसी को दान दे दीजे, अपना पूरा फैसा, समराज पूरा दान दे दीजे लेकिन ऐसा भी तो कर सकते हैं कि अगर हम देखते हैं अपने परिवार में अपने बच्चों को दीपावली के टाइम पर आपने देखा है कि हमारे बच्चे आज धाई यह जार से पांच जार तक की पटाकरी लगा देते हैं तो इसमें हम लोग अगर धाई पांच हजार या पांच हजार के अपने बच्चों को खरीद के दे रहें तो सौ रूपे के अगर किसी गरीब के बच्चे को दिला देंगी तो क्या भी कर जाएगा आपकी वज़े से कम से कम उसके चेहरे पर खुसी तो आएगी आप पचास जारे कमा रहे हैं उसमें से दस रुपे अगर दान कर देते हैं दान का मतलब मेरा ये कभी नहीं रहा है कि आप जाके मंदिर में पुजारी पाट करने बालों को दे दिए मैं कभी इसमेना भारोसा करता हूँ और मैं आपको मना नहीं करूँगा आप दीजी आपकी जो भी लेकिन मैं कहता हूँ कि बाहर जो भी आपको कहीं गरीब दिख रहा है भूंका दिख रहा है उसी खिला दीजी उस पेसी का कम से कम वो हक में लगेगा मुझे नहीं लगता है कि आप दन जो दान देंगे वो हक में लगेगा तो ये भी कर सकते हैं आप लोग और इतना तो आप लोग कर सकते हैं कि देपावली हो या फिर आप होली का टैम हो कोई भी तेवहार हो बड़ा तो आप अगर पचास हजार की सौपिंग कर रहे हैं तो ये दो-चार हजार रुपे की बस्ती वालों में अगर कहीं आपके पास है इस तरह की बस्ती बसी होई है गरीबों की तो आप माज़ा कर सकते हैं इसमें कोई बड़ी बात नहीं है आप देखिए कभी इस तरह का काम करी है उसके बाद देखिए कि किसनी मतलब आनन्द मिलेगा कितनी उन लोगों के चेहरे पर खुसी होगी सायद मुझे लगता है कि अपने बच्चे पर अगर पचास जार क्या पूरी जिन्दगी खरज कर दे तो सायद बच्चा में उतना वो नहीं देगा खुसी लेकिन सामने वाले आप देखिए कितना दस रुपे में भी आपकी भक्त बन जाएंगे समयक अजीब जीवन यापन का सदाचार पूर्ट एवं उचित मारे गौतम बुद्ध ने समयक आजीब हो भी जीवन यापन का उचित मारे बता है समयक ब्यायम बिवेक पूर्ट प्रतन मातमा बौत ने दुखों को दूर करने के लिए समयक ब्यायम करने को भी कहा उनका कहना है कि किसी काम को करने के लिए अगर विवेक पूर प्रयास की जाए तो सफलता जरूर अरजित होती है और मानो दुखों से दूर रहता है सम्वेक इसमिट्टी अपने कर्मों के पिती विवेक पूर धंग से सजग रहने की सिक्षा भी देता है मातमबुद्ट ने मानो जीवन के दुखों को दूर करने के लिए अपने कर्मों के पिती विवेक पूर तरीके से डंग से सजग रहने की भी सिक्षा दी सम्वेक समाधी चित की एकाग्गिता मानो पूर ने मानो जीवन में एकाग्गिता के मात को भी बताया उन्होंने काया है कि सम्मेक समाधी लेने से मनुस्त दुखों से दूर रहता है। मैं कभी यह नहीं बूलूगा कि आप इस तरह की सभी रास्ते चुन लीजें कियोंकि सभव भी नहीं है सभी समाज के लोगों के लिए। मुझे तो ऐसा ही देखता है। आप में इसानियत है तो मुझे नहीं लगता है कि आप कुछ गलत करेंगे। मुझे नहीं लगता है कि आप गली में कोई गिर जाता है तो आप न उठाएंगे। से आप उठाएंगे। किसी भी दहरम काओ, किसी भी जात काओ, किसी भी वर्ट काओ। मैं अभी देख रहा था कहीं कुछ ही तर पहले की बात कि कॉलिज के सामने एक बूरी माह मतलब गिर जाती है भीग मागने वाली। उसके बाद वहाँ लड़किया खड़ी है, लड़के खड़ी हुए, कोई आगे नहीं बढ़ने कोई, आता है। अगर कोई उठा भी दे, तो आप सोचे कि उसके उपर लोग हसते हैं। रेलवे में देखा होगा आपने, कई भी आप अमनी जिन्दिगी में देखते रहते हैं। नल खुला हुआ है, पानी गर रहा है, उसे कोई बंद नहीं करेगा। अगर कोई बंद कर भी दे, तो उस पर हसेंगे लोग। तो खेरे छोड़िए, यह आपकी महानता है, हो सकता है कि ऐसा करके आप ना बंद करके, ना किसी की मदद करके 200 साल जी जाएंगे, 200 साल, 500 साल क्या उखाड लेंगे। मुझे यह नहीं लगता है कि आप या मैं गलत रास्तों पर चलके कुछ उखाड पाएंगे। ठीक है, और 500 साल जीना जीना नहीं है कोई, इसके साथ इभगवान बुद्ध ने जीवों पर दया करने का भी उपदेश दिया है, हबन पसुबली जैसे आडंबरों की जमकन निंदा भी की हुए, इसके अलाबा महत्मा बौद्ध ने, बौद्ध ने सनात धरम के कुछ संक अलपनाओं का प्रिचार प्रिसार किया था, जैसे अगनिहोत और गायत्ती मन्त, बौद्ध धरम की अगर मत्कूर बातों की हम बात करें, तो गौतम बोद्ध सभी जाती हो पंतों के लिए खुला था, बौद्ध धरम, उसमें हर आदमी का स्वागत था, ब्रमण हो या चं मुझे आपकी भगवान राम होते, क्या आप जो कर रहे हैं, उसमें आपकी मदद करते हैं, मैं कहता हूं कभी ने करते हैं, अभी ही आप सुचे कि लोगडाउन के टाइम, कितने लोगों की जाल गई, सब नेता आपके या कि कोई मुझे नहीं लगता है बिधायक से लेकर म अभी नहीं है, और यह बात आप लोग समझ लीजे, हो सकता है कि आपकी पास पैसा है, हमारी पास पैसा है, हम जिन्दगी का ये पढ़ाओ मतलब जवानी का पढ़ाओ आराम से बिताना है, लेकिन धरती पर रहते हुए अगर आपको सजा मिलती है, तो मुझे नहीं लगता है कि आपको भगवान आपकी मदद करने आएगी, या फिर आप उपर जाते हैं, अगर आप पर लोग इस तरह की बातों में भरोसा करते हैं, तो तब भी आपको कोई भगवान से छूट नहीं मिलेगे, भगवान आपके साथ कभी नहीं देंगे, थोड़ी बहुत मानावता रखी जाती है, भगवान उनको भगवान किसने बना दिया, हमील आप लोगों ने, पुरोसोत्तम राम, उन्होंने अपने आपको भगवान किसी ने नहीं कहा उन्हें, पुरोसों में उत्तम, पुरोसोत्तम, समझ रहा हैं, कि उनकी मतलब रिचार थे, जो उनकी एक तरह से उद्देश, उन्हें हम लोगों ने अपना है, उन्ही कारण उन्हें जाना जाता है, आज भी आप देख सकते हैं, आज अगर आपके लिए, आप किसी के लिए, किसी गाउं के लिए आप लोग भगवान बन जाते हैं, उसके लिए हर तरह से सोख, दोख, हर समय से साया का सम भगवान भगवान जी को कि वो एक मतलब आप सोचें मनुस में नहीं वो एक बंदर थे यहां मनुस कहड़े हुएं तो वो इस पार को इस लकीर को पार करते भगवान बन चुके हैं आज भगवान राम की जहां भी मूर्थी आपको देखने को मिलेगी वहां सरी आप सुचिए कि हनमान जी की जरूर मिलेगी लेकिन हम लोग एक मतलब एक स्टेप हम लोग पार करके भगवान नहीं बन सके यह हमारी सबसे बुरी हमारे लिए सरम की बात है आप सुचिए मातमा गौतम बुद्ध ने अपने उपदेशों से ना सिर्फ कई लोगों की जिंदगी को सफल बनाये बल्कि लोगों की सोच भी विक्सित की इसके साथ ही लोगों ने करुडा और दया का भाव भी पैदा करने में अपनी एहम भूमिका निवाई बौत सब्द का अर्थ इनसान की अंतरत्मा को जगाना है वहीं जब लोगों को बहुत धर्म के बारे में पता लगना शुरू हुआ तो लोग इस तरह इस धर्म की तरफ आकरसित भी हुए अब ना सिर्फ भारत की लोग बलकि दुनिया के कई करोड़ों लोग बहुत धर्म का पालन करते हैं इस तरह गौतम बुद्ध की अनुवाई पोरी दुनिया में फैले हुए हमारे देश में आप देख सकते हैं कि ये खतम होता जा रहा है लेकिन बाकी देशों में देखिए अभी भी अपनाया जा रहा है अभी भी आप देख सकते हिंदू संस्किती हो या कोई भी हमारे या साड़ी पहनने की बिता हो मैंने देखा है अभी पर या संत बनने की बिता हो तो हमारे देश से एक खतम होता जा रहा है बाकी विकसित देश हैं जो मैंने वहाँ देखा है कि लोग हमारी जो संस्किती रही उसे अपना रहे हैं लोग संत बन रहे हैं समझ रहे हैं और मैंने कहीं देखा था कि अमेरिका में लोग साड़ी बनने लगे हैं साड़ी को महत दे जाए हैं और हमारे याँ देखी है कि संस्किती से अटचे जा रहे हैं अमेरिका में मैं ने सुना था ये कोई संत प्रवित्ती के भी लोक बनते जा रहे। और हमारे या देखे शे खीर, है अलग बात है वो एक भी कि आप सुनते रहते हैं बुद्ध पूर्मा या गौतम बुध की जैन्ती, गौतम बुध की जेंती या फिर बैसाक की पूरिमा हिंदी महीने की दूसरे महीने में मनाई जाती है इसलिए से बैसाक या फिर हनमत सूरी भी कहा जाता है खास कर यह बॉध पर बॉध धरम के प्रचाय पिछलनेते बहुत धरम में आस्ता रखने वाले लोग बुद्ध पूर्णिमा को बड़ी दूमदाम से भी मनाते क्योंकि उनका एक प्रमुक्तिवार भी रहा है आपको बता दें कि बुद्ध पूर्णिमा के ही दिन गौतम बुद्ध का जरम भिया इसी दिन इने ग्रान प्राप्ति और इसी दिन इनका यानि की निर्धन हुआ यानि की महा निर्माड हुआ आप समझेए कि इनका जरम उसी बुद्ध पूर्णिमा के दिन होता है ज्यान की प्राप्ति भी इने बुद्ध पूर्णिमा के दिन होती है और इनी की जब नेधन यानि की जब धर्दी से जाते हैं तो महा निर्माड जिसे बोलते हैं आप लोग ये भी बुद्ध पूनिमा के दिन ही हुआ जब ऐसा किसी अन्न महापुरस के साथ नहीं हुआ है इसलिए इस दिन को होतम बुद्ध की जैन्ति या फिर बुद्ध पूनिमा के नाम से हम सब आप लोग चानते हैं अब कुछ इनके बिचार दिये गए हैं जो आपकी जिंदगी में भी वदलाओ कर सकते हैं देखे कोई भी आपका दोस्त होगा तो आप समझते होंगे कि उसमें अच्छा ही नहीं होगी कुछ उसमें बुराई होगी कुछ आपके दोस अगर दूसरा है तो उसमें बुराई होगी अच्छा ही होगी तो आप बुराईयों को छोड़िये न उसमें से जो अच्छा ही हैं उन्हें भी तो आप ले सकते हैं बुद्धरम में मैं कहता हूँ कि साधी इन्दा करना या घर परिवार छोड़ना ये अलग बात हो जाते हैं इतना मत करिये मैं तो कहता हूँ संपत्ती रखिए सब करिए लिकिन आप कुछ अच्छा ही हैं उन्हें तो आप लोग सुईकार कर सकते हैं अपने आप अपर लागू कर सकते हैं गुजरा बक्त वापस नहीं आता यानि कि जो समय गुजर जाता है वो वापस नहीं आता है इसलिए तो मैं कहता हूँ कि समय रहते हुए सब कुछ कर लीजे अभी NCEIT पढ़ा रहा था वहां भी मैंने यहीं कहा आप लोगों से कि समय रहते हुए सभी NCEIT को पढ़ लीजे क्योंकि समय निकलने के बाद आपके पास पच्छताने के अलावा कोई कोई और उपाय नहीं वच्छता है मैं तो कहता हूँ इस कास सब्द है आपने सुना हुआ कास सब्द है इस कास सब्द को जिन्दगी में हाना ही ने चाहिए अगर कास सब्द जब भी आ जाता है यह सबसे बड़ा दुक कारण बन जाता है उसी समय हम अकसर ऐसा सोचते हैं कि अगर आज कोई काम अधूरा रहेगा तो वो कल पूरा हो जाएगा हाला कि जो बक्त भी गुजर्प गया वो बातपस नहीं आएगा जिस तरह से जिस तरह एक मुवमत्ती बिनाग के खुद नहीं जल सकती उसी तरह एक इनसान बिनाध्यात्मिक जीवन के जीवित नहीं रह सकता है बूद काल में मत ओल जो भविस के सपनें सपनों में मत खो जाओ वर्दमान पर ध्यान दो यही खुश रहने का रास्ता है यह आप भी जानते हैं कि आज आप लोग अपने आप पर जितना मतलब मेंनत करेंगे यही काल आपको निखारेगा और आपको सफल बनाएगा ठीक है सत्ति के मार्क पर चलते हुए ब्यक्ती केबल दो ही गलतियां कर सकता है या तो पूरा रास्ता ना तैकरना या फिर सुरू सुरुआत ही ना करना यही दो सबसीड बात है और जो पूरा रास्ता ना कर ली वो हमेशा याद रखा जाता है समझ रहे कई लोग होते हैं कि आप सब्सेविस की तयारी कर रहे या किसी भी स्टेट PCS की तयारी या किसी भी अज्यान की तयारी कर रहे एक लोग होते हैं जो सोचते हैं और बैठे रह जाते हैं वो सोचते ही रहते हैं एक वो लोग होते हैं जो काम करते हैं लेकिन पूरा नहीं करते हैं एक वो लोग होते हैं जो काम सुरू भी करते हैं और एंड तक उसे अंजाम भी देते हैं और आप जानते हैं कि यही लोग सफल होते हैं हर इंसान को यादिकार है कि वो एपनी दुनिया की खोज स्वयम करें हर दिन की एहमिया समझें इंसान हर दिन एक नया जनम लेता है और हर दिन एक नया नए मकसद को पूरा करने के लिए इसलिए एक दिन की एहमियत समझे यानि कि हर सेकंड की मैं तो कहता हूँ हर मेनिट की एहमियत समझे आप लो समझे ये, समझे रहे गुजरा वक्त वाफस नहीं आता हर अकसर, हम अकसर ऐसा सुचते हैं और दूसरे के बिवहार का कैसा जबाब देते हैं इसलिए असली खुशी हमारे मस दिस्क में और सबसे बड़ी आपकी संतुष्टी ही आपकी खुशी देती है आपको मैंने कई बार आपको पिक्चर्स भी सेयर की हुई है, कि एक बच्चा रोड पर कुछ बैशता है मतलब ऐसा कोई भी बस तो बैशता हो इतना खुश दिखता है, हसता हुआ कई आपने लेखा है सब जीवेंच रहे हैं वो भी खुश रहे हैं, और हम आप घर में बैटे हुए हर तरह की सोविधा है फिर भी हम खुश नहीं रहे हैं तो मुझे लगता है संतुष्टी रखना जरूरी है आकास में पूर्व और पश्चिम का कोई भेद नहीं है लोग अपने मन में भेद भाव को जिनम देते हैं और फिर यह सच है कि सच है, ऐसा विश्वास करते हैं आप हमीसा चूची वे आप सकिए कोई हमारा मित गरीब है या नहीं है, हमारी बस्ती में कोई रहे रहा है हम उस पर घमंड करें हम उसे मतलब उसे भेद भाव करें क्या उखाड लेंगे ऐसा तो है नहीं कि आप भूँख से मर जाएगा या आप अपनी महांता कोई हासल कर लेंगे नहीं न देखिए मुझे नहीं लगता है कि हम घमंड में जीकर या इस तरह के भेदभाव करके किसी को कुछ ना समझें कुछ पालेंगे मैंने बताया आप लोगों को हमेशा कि किसी दूसरा व्यक्ति अगर आप पर भरोसा कर रहा है आपको 100% दे रहा है आपकी रिष्टे को बनाने के लिए 100% आप पर खर्च कर रहा है तो आपका कर्तब तो बनता है कि उसमें 10% तो उसे बापसी करिए ठीक है क्योंकि मैंने देखा है ऐसे लोगों को जो सब कुछ पा चुके हैं सकसरे हैं हलतर ऐसे वो भी आज अपने आप में संदुष्ट नहीं रोते हैं बैटके क्योंकि आप दूसरे को खुशी देंगे तब ही मुझे लगता है आप खुश रहे पाएंगे अगर आपकी वज़े से किसी दूसरे की आँखों में आसू आते है दूसरा पीछे जाता है या पिछड़ता है किसी भी चीज़ में तो आप खुद को माप कर सकते हैं हो सकता है कि आपके बारे पर में जाना नहीं जानता हूँ लेकिन भगवार आपको कभी माप नहीं करेंगे ठीक है तो अच्छी चीज़ों के बारे में सोचे हम वहीं बनते हैं जो हम सोचते हैं इसलिए सकारात्मक बातें सोचें और खुश रहे कहा जाता है कि अगर 24 गंटा में एक दिन आप 24 गंटे खुश रहते हैं तो आप दुगनी तिगनी सत्ती से काम करने सकते हैं और आपकी दिमागी चमता भी بड़ जाती है इसलिए हमेसा सकारात्मक सोचें और खुश रहे आगर आपने सुना भी होगा कि अगर आप कोई काम करें उसमें आपने आपका दिमाग में आ जाता है कि कास हम इस काम में हार जाते हैं ठीक, जिस तरह से लाबावार करने पर गास जैसी नरम चीच की धार भी हास को खायल कर सकती है। धरम को जिस भी धरम में आप रह रहे हो उससे पहचानी है उसमें जो है उसे जानी है आप लो यह धरम कभी नहीं करता है कि दूसरे की धरम को गराईए दूसरे को गाली दिखेए या कर आप सोसल मिडिया पर किसी के बारे में उल्टा सीधा बोलिए ठीड़? आपको यह अग अगर आप अन्हेरे में डूबे हुए तो आप रोसनी की तलास क्यों नहीं करते यह भी अच्छी बात है जिस ब्यक्ति का मन सांथ होता है जो ब्यक्ति बोलते और अपना काम करते समय सांथ रहता है वह ही ब्यक्ति होता है जिसने सच को हासिल कर लिया जो दुखों दुख से मुक्त हो चुका हुए इसे बात आप लोग भी जानते होंगे कि मुझे लगता है कि फता है हम लोग कोई भी काम कर रहे हैं तो वहाँ लोग बड़ा चाप दिखाते कई बचों ने आपने सवाल भी किये हुए थे कि मैं सोचता रहता हूं मेरा दिमाग कुछ ना कुछ च खाना भी निका सकते हैं, समझे पूरी तरह इस डिपेंड, तो इसमें आप क्या उखाड सकते हैं, इसमें एक ही काम करिए न, आप लोग पढ़िए, अपना ध्यान पूरा पढ़ाई पर लगाईए, बाकी की चीजों को अटाईए, समय रहे, बाकी की चीजों को समय सोचिए जवाब उस पोजीशन पर पहुंच जाए, या मन उसका अपना मन ना की उसका सत्रू जो उसे रे मार्ग पर ले जाए, जीब एक तेज चाकू की तरह बिना खून निकाले ही माल देता है, आपकी जीब जो यानिकी बोलने की बात की जा रही है, हजारों दिये को एक ही दिय यह से बिना उसके पिकास को कम किये जलाया जा सकता है, खुसी बाटने से खुसी कभी कम नहीं होती, देखिए कितनी अच्छी बात कही गई है, इन्हें कम से कब अपने जीवन पर लगाईए, देखिए फिर की इतियास में आपको याद रखा जाता है या नहीं, हो सकता है क यभी शुरू में आप इस तरह के काम करें, तो लोग आपको रहसेंगे, लेकिन लाश्ट तक आप लोग पहुंचिए, देखिए, अपने आप, हम अपने विचारों से ही अच्छी तरह ढलते हैं, हम वही बनते हैं जो हमने सोचते हैं, जब मन पवित होता है, तो खुसी प खोकले सब्दों में सब्दों से एक सब्द बेहतर हैं, जो सांती लाता है, और मैंने हमेसा बोला है कि कोई अगर पूरा एकजार का कोई सेंटेंस बोल रहा है, सो सब्द बोल रहा है, तो उसमें आप लोग हमेसा ऐसा सब्द एक बोली है, जो पूरे उसके सो सब्दों की भरबाई कर दे और बारती वहीं खतम हो जाए कोई गाली दे रहा है तो वहाँ एक सब्द बोलकर ऐसा निकल जाए है कि सामती हो जाए और आप निकल जाए हो ठीक एक निश्ठाहीन और बुरे दोस्त से जानवर जानवरों कि अब एक जानदा भैवीत होना चाहिए क्योंकि एक जानवर सिर्फ आपके शरीर भाव देता है लेकिन एक बुरा दोस्त आपके दिमाग में भी खाव कर सकता है इस तरह कि आप भी सोचिए थोड़ा इन पर बिचार किया करिएगा आप लोग जब भी आप कभी कुछ पढ़ते हैं तो इन पर आप बिचार करना चाहिए आपको समझ रहे? आपको जो भी मिला उसका अधिक मुल्यांकर ना करें उन्ना ही दूसरों से नपरत यानी की इस्या करें बे लोग जो दूसरों से इस्सिया यानी की नफरत करते हैं उन्हें मन की सांती कभी नहीं पराप्त होती है आप एक सबसे बड़ा संदोष्ट सब्द अपने दिमाग में लाईए उससी से अपना काम चलाईए एक कुत्य को एक अच्छा कुत्ता नहीं माना जाता है क्योंकि वह एक अच्छा नादकार है एक आदमी एक अच्छा आदमी ना ही माना जाता क्योंकि वह एक अच्छा बोल लेता है कहते हैं ना कि हम सबसे पसुमों में हैं या फिर किसी भी जानबर में हो हमारे अंदर सबसे जाधा मतलब आप सोची सोचने की सकती है, समझदारी की सकती है लेकिन फिर भी हम लोग बेवकूपी जैसी काम करते है देखिए आप अगर गाय को देख लेजिए कुट्टे को देख लीजिए, वो खाना खाता है वफादारी करता है, वो अपना धरम निभाता है, आज हम अपना धरम देख लीजिए, कि हम अपने धरम से कितने दूर हट चुके हैं, हम इंसान हैं तो इंसानियत निभानी चाहिए न, नहीं न चलिए ख्यारी, छोड़िए जो भी आपको अच्छा लगा हो, तो आप अपने आप पर फोलो कर सकते हैं, ठीक और बाकि आपको बताना हिस्टरी के बारे में जितने भी महान हुए, वो मैंने बात की थी, तो मैं कर रहा हूं मांगे आगे हम लोग महावीर स्वामी साहब के बारे में बात करेंगे, ठीक है?